नमस्कार साथियों, मैं अनमोल माटा आप सभी का स्वागत करती हूँ Crazy GkTrick के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। उम्मीद करती हूँ आप सभी शानदार होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी को हम बता दें कि हमारा Vocabulary सीरीज़ का ये नाइनटीन्थ लेक्चर हो, होने वाला है। तो आज का सेशन जो है वो Vocabulary सेशन का मैं बोलूँगी लास्ट सेकेंड सेशन है, because हमने जब ये Vocabulary सीरीज़ स्टार्ट की थी तो टारगेट रखा था कि ऑन एन एवरेज हम आपको थाउजेंड वर्ड्स तो कवर कराएंगे, बट हमने थाउजेंड प्लस वर्ड्स आपको ऑलरेडी कवर करा चुके हैं। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जो इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो उन्हें मैं बताना चाहूँगी कि भाई लेक्चर नंबर वन से लेके एटीन तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ये नाइनटीन्थ वाला लेक्चर है। हम हर सीरीज़ में, हर लेक्चर में टोटल फाइव थीम्स डिस्कस करते हैं और उस थीम पे हम कम से कम दस वर्ड्स देखते हैं, है ना। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में आपको मैंने सारी थीम कवर कराई है और उसके अलावा मैंने आपको ये भी बताया है कि इसके जो एग्जाम्पल्स है उसके लिए आपको पीडीएफ रेफ़र करनी है। और सेकंड, मैंने आपको Vocabulary के साथ साथ इंग्लिश के लिए एक प्लेलिस्ट भी पूरी बना रखी है जो कि आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी। जैसे ही आप Crazy GkTrick डालोगे तो वहाँ पर आपको इंग्लिश की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पर आप स्क्रॉल करके देखना इंग्लिश ग्रामर, वहाँ पर आपको स्पॉटिंग एरर्स मिल जाएगा, सेंटेंस इंप्रूवमेंट, Vocabulary मिल जाएगी, वहाँ भी प्रीवियस ईयर वॉइस के क्वेश्चंस करा रखे हैं मैंने, नरेशन करा रखा है, फिलिंग the blanks cover करा रखे हैं और साथ ही साथ पी क्यू आर एस और क्लोज टेस्ट भी कराया है। That means मैंने आपको पूरा ग्रामेटिकल पोर्शन कवर करा रखा है और Vocabulary के भी आपको मैंने ट्वेंटी सीरीज़ तक कवर करवाऊंगी। तो अगर आप लोग के मन में कोई ऐसा टॉपिक है जो आप चाहते हो कि मैं यूट्यूब पर आप लोगों के लिए लेकर आऊँ, तो आप लोग मुझे प्लीज़ बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं आप लोगों के रिस्पॉन्स देखूंगी। अगर सीरियसली कोई ऐसा टॉपिक है जो आपको परेशान करता है और आपको लगता है कि नहीं मैम आप ये भी पढ़ाइए, तो फिर आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं ज़रूर देखूंगी आप लोगों के कमेंट। सो, आज के इस सेशन में अगेन हम लोग फाइव थीम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही शानदार थीम है आज की और बहुत ही मज़ा आने वाला है सेशन में, तो सभी लोग सेशन को आखिरी तक ज़रूर देखना और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सो फर्स्ट थीम आप लोगों के सामने है। आज की जो थीम है वो है scolding, punishment, criticism. That means जब भी हम किसी को डांट फटकार लगाते हैं जीवन में, सभी ना सभी को, जितने भी लोग देख रहे हैं, कभी ना कभी तो डांट पड़ी होगी, है कि नहीं? आलोचना सुनने को मिली ही होगी, भैया तुम इतने बुरे हो, तुम ये नहीं करते हो, तुम वो नहीं करते हो, तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो। तो उससे रिलेटेड आज हम वर्ड्स पढ़ने वाले हैं। बहुत ही प्यारी आज ये वाली आपकी स्लाइड है, काफ़ी नंबर ऑफ वर्ड्स हम यहाँ पे देखेंगे, तो आप लोग नोट डाउन करके ज़रूर रखना, ठीक है।
तो फर्स्ट वर्ड देख लो भैया, स्कोल्डिंग, ये थीम है हमारी, ठीक है। स्कोल्डिंग से रिलेटेड थीम है, पनिशमेंट से रिलेटेड थीम है और क्रिटिसिज्म। तो अब स्कोल्डिंग से रिलेटेड फर्स्ट वर्ड हम देख रहे हैं, जिसे हम कहते हैं एडमोनिश। एडमोनिश का मतलब होता है वार्निंग। इसको हिंदी में हम कहेंगे चेतावनी देना। हम दे, चेतावनी दे देगी नहीं कभी भी किसी को, ए आ जाना बेटा बताऊंगा मैं तेरे को कौन हूँ, <laughs> ऐसे बोलते हैं ना। तो एडमोनिश मतलब क्या होता है, किसी को चेतावनी देना, वार्निंग करना। नेक्स्ट वर्ड है रिब्यूक। रिब्यूक का मतलब भी क्या होता है, डांट फटकार लगाना किसी को, है ना। जैसे आप लोगों ने स्कूल टाइम में काफ़ी टीचर्स वगैरह की डांट फटकार सुनी होगी, बताने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है रिप्रूफ। रिप्रूफ का मतलब अगेन वही होता है, आलोचना करना, डांट लगाना किसी को। किसी ने कुछ गलत काम करा हो तो उसको ठीक ठाक बत करके बताना। रेप्रीमेंट बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। रेप्रीमेंट का वर्ड भी मतलब वही होता है, डांट लगाना। जैसे आप किसी के अंडर में जॉब करते हो, आपने वो काम समय पर कंप्लीट नहीं करके दिया तो भैया आपके जो एम्प्लॉय रहते हैं वो आपको डांट लगाते हैं। रेप्रीहेंड, इसका मतलब क्या होता है, अगेन वही आलोचना करना, है ना, आलोचना करना, क्रिटिसिज्म करना, किसी को डांटना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है चाइड, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसका मतलब होता है डांटना। क्या करना भैया, डांटना, फटकारना। जैसे मम्मी अगर हम लोग कोई काम नहीं करे समय पर तो हमारी माताश्री हमें क्या लगाती भैया, डांट फटकार लगाती है, पिताश्री भी लगाते हैं। वैसे ही अपब्रेड, अपब्रेड भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है, एग्जाम में पूछा गया है। जितने भी वर्ड्स के आगे मैं स्टार लगाती हूँ ना, ये सारे वर्ड्स एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, ठीक है। इस Vocabulary सीरीज़ की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताऊँ क्या है। पहला तो ये कि इस वाली स्लाइड्स में मैं आपके प्रीवियस ईयर वोकैब तो कवर करती हूँ, साथ ही साथ जो अपकमिंग एग्जाम में आ सकते हैं नए वर्ड्स वो भी हम देखते हैं। That means ये आपके लिए रामबाण है। अगर आपने ट्वेंटी सीरीज़ तक प्रॉपर सारे वीडियोस अच्छे से देख लिए, नोट्स वोट्स रेफर कर लिए हैं, खुद से नोट्स बना लिए ना, तो I am definitely sure आपकी Vocabulary में काफ़ी चीज़ें ईजी हो जाएगी। टेंशन की कोई बात नहीं है, बस आपको करना क्या है, रिवीजन करना है। नोट्स बना बना के तो आप लोग बहुत रख लेते हो, लेकिन भैया रिवीजन करने में आलस आता है। तो आप सभी को ये कह दूँ भैया, आलस वालस को दूर भगाओ, पढ़ने का समय है, पढ़ो और फटाफट से एक गवर्नमेंट जॉब ले लो, है ना। अलग ही सुकून होता है गवर्नमेंट जॉब का, आप सभी को पता ही होगा। तो जल्दी से जल्दी कोशिश करो और एक सरकारी नौकरी अपनी पक्की करो भैया, है ना। चलो देखो नेक्स्ट, क्रिटिसिज्म, सेंसर, आलोचना। अब इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट वर्ड्स हम देख रहे हैं। आलोचना फर्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है रिप्रोच। रिप्रोच मतलब भी वही होता है, किसी की क्या करना, निंदा करना। क्या करना भैया, निंदा करना। अगर आपने कोई काम सही नहीं किया है, गलत किया है, तो जो आपके कलीग्स रहते हैं वो क्या करते हैं, आपकी कंप्लेन करते हैं एम्प्लॉय से। नेक्स्ट वर्ड क्या है, रेल। अगेन वही आलोचना करना, है कि नहीं। जैसे कि आपने फॉर एग्जांपल कोई प्रोडक्ट लिया था मार्केट से और वो अच्छा नहीं चला, दो तीन दिन में ही ख़राब होने लग गया, तो आप क्या करोगे, उस प्रोडक्ट की आलोचना करने लग जाओगे, निंदा करने लग जाओगे।
डिनाउंस वर्ड का मतलब भी वही होता है, किसी चीज़ की क्या करना, निंदा करना। जैसे आपने देखा होगा गवर्नमेंट जब भी अपोजिंग अपोजिशन पार्टी की क्या करती रहती है, हर टाइम डिनाउंसमेंट करती रहती है, निंदा करती रहती है कि ये लोग ऐसे है वैसे है। डायट्राइब मतलब अब्यूसिव क्रिटिसिज्म, अगेन किसी की कठोर आलोचना करना, मतलब बहुत ही गंदे गंदे शब्द यूज़ करके आलोचना करना। टेराट, टेराट का मतलब होता है अगेन क्या करना, किसी की निंदा करना, स्कोल्डिंग स्पीच। रिवाइल, रिवाइल का मतलब भी सेम होता है, निंदा करना। नेक्स्ट वर्ड है हेरेंग। हेरेंग का मतलब होता है बड़ी आलोचना, मतलब जब आप कोई लंबा सा किसी को भाषण देने लग जाओ, फॉर एग्जांपल आपने बहुत दिनों तक कुछ गलती करी हो और आप गलती करे जा रहे हो कंटिन्यूसली, तो एक दिन आपकी मम्मी आपको पकड़ती है और भर भर के चीज़ें सुना देती, तू ऐसा किया, तू वैसा किया, तू वैसा किया, बहुत बुरा है, नालायक है तू। तो हैरंग क्या होता है, लंबा भाषण, है ना। क्यों दिया जाता है, इसका एक मकसद होता है। इसका मकसद होता है कि आप इम्प्रूव करो, है ना, उसके लिए दिया जाता है। नेक्स्ट वर्ड है पेन, इसका मतलब भी वही होता है, कड़ी आलोचना। Invective, inveigh, violent verbal attack, ठीक है। अगेन वही शब्द यूज़ करके, जब आप बहुत ही एग्रेसिव वर्ड्स यूज़ करके सामने वाली पर्सन को हर्ट करना चाहते हो ना, तो उसके लिए ये वाला वर्ड हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ट्रेड्यूस, इसका मतलब भी वही होता है, स्कोल्डिंग, डिफेम, किसी को बदनाम करना, आलोचना करना, किसी की इज्जत उतारना, कुछ कुछ बोल के ताकि उसकी कोई भी रिस्पेक्ट ना करे। Castigate, very very important word, castigate, berate, vituperate, तीनों ही इंपॉर्टेंट वर्ड हैं। इन तीनों वर्ड्स का मतलब क्या होता है, किसी की कड़ी आलोचना करना, फटकारना, डांटना, क्या जी। नेक्स्ट वर्ड क्या है, फ्ले। फ्ले भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, आलोचना करना, एक्सॉर्शिएट, ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। पनिशमेंट से रिलेटेड कौन कौन सी वर्ड है जीवन में भैया आप सभी को कभी ना कभी पनिशमेंट मिली होगी अपने टीचर से, है ना। तो फर्स्ट वर्ड है लैश। लैश का मतलब क्या होता है, पीटना। क्या होना भैया, पीटना। कितने लोग भैया कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताओ जो स्कूल में अपने टीचर से पिटे हो, ईमानदारी से बताना मुझे, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है विप। विप का मतलब भी वही होता है, किसी को क्या करना, पीटना या फिर सोतना। नेक्स्ट वर्ड है स्क्रूच। स्क्रूच का मतलब दंड देना। क्या देना भैया, दंड देना। लैम्बेस्ट, लैम्बेस्ट का मतलब वही होता है किसी को मारना। क्या होता है भैया, किसी को मारना। नेक्स्ट वर्ड है बिलिंग्स गेट। बिलिंग्स गेट मतलब वही किसी को गाली गलोच देना, कठोर आलोचना करना। ट्राउंस, किसी को पीटना। क्या करना भैया, किसी को पीटना। तो ये सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स थे। एग्जाम्पल इसके नहीं बता रही हूँ क्योंकि बहुत लंबी स्लाइड है ये लास्ट वाली, काफ़ी सारे वर्ड्स हैं, तो आप लोग पीडीएफ में रेफ़र कर लेना इसके एग्जाम्पल।
है। और अदरवाइज मैंने आपको एक एक वर्ड का प्रॉपर मीनिंग भी बता दिया है। चलिए नेक्स्ट थीम है आप लोगों की टेस्टी। अगर आप लोगों के सामने भी पिज़्ज़ा आ जाए, है ना, वो फार्म हाउस वाला पिज़्ज़ा, मैक्सिकन डिलाइट पिज़्ज़ा, तो आप लोग के मुंह में क्या आ जाएगा? पानी आ जाएगा कि नहीं? क्यों आ जाएगा? क्योंकि भैया वो होता है एकदम स्वादिष्ट, डिलीशियस, जिसे देखते ही हमारे मुंह में एकदम क्या आने लगे, पानी आने लगे, हमारी एकदम सारी टेस्ट बस अराउज हो जाए। तो अब टेस्टी और डिलीशियस से कौन कौन से वर्ड्स होते हैं उसको हम सीख रहे हैं, ठीक है। चलो तो फर्स्ट वर्ड हम देख रहे हैं सैपिट। सैपिट वर्ड का मतलब होता है समथिंग विच इज, हिंदी में बोलो तो स्वादिष्ट, जो चीज़ क्या हो, स्वादिष्ट हो, जिसमें से बहुत अच्छी अच्छी खुशबू भी आ रही हो। आपने देखा होगा मम्मी कभी-कभी घर में भैया क्या बना देती है, मटर पनीर बना देती है, तो इतनी प्यारी खुशबू आने लगती है, पूरा घर एकदम खुशबू से महकने लगता है। तो सैपिट दैट मीन्स व्हाट, जहाँ से बहुत प्यारी सी खुशबू आने लगे। Next word is savoury. Savoury का मतलब भी वही होता है, जो चीज़ क्या हो, स्वादिष्ट हो। डिलेक्टेबल, डिलेक्टेबल मतलब भी वही होता है क्या, स्वादिष्ट, मतलब कोई ऐसी चीज़ जिसे देख के आपके मुंह में क्या आ जाए, पानी आ जाए। पैलेटेबल, पैलेटेबल मतलब भी सेम, स्वादिष्ट या फिर रुचिकर, मतलब कोई ऐसी चीज़ जो दिखने में एकदम क्या लगे, टेस्टी लगे, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है रेलिशिंग। रेलिशिंग मतलब होता है आनंद लेना। कभी-कभी आपने देखा होगा ठंडी के समय में हम लोग सूप पीते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सूप्स अवेलेबल होते हैं होटल्स में। तो सूप को जब हम पीते हैं तो बड़े आनंद लेके पीते हैं, है कि नहीं? हर बाइट को प्रॉपर उसका मज़ा ले लेके खाते हैं। तो जब हम किसी चीज़ को खाने में आनंद लेते हैं ना, एंजॉय करके खाते हैं, तो उसे हम कहते हैं रेलिशिंग। क्या कहते हैं भैया? रेलिशिंग। पार्ट ऑफ स्पीच में ये आपकी क्या है, वर्ब है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है लिशियस। लशियस का मतलब भी क्या होता है, आकर्षक, मतलब कोई चीज़ जो एकदम बहुत टेस्टी दिख रही हो। बर्गर जैसे ही सामने आता है, मुंह में पानी आता है खुद ब खुद नेचुरली, है ना, तो वो क्या है, रेलिश। सेवर, सेवर मतलब अगेन वही टू एंजॉय टेस्ट, जो ऊपर था सेवरी का ही सेवर वर्ड आ गया है। सेवर पार्ट ऑफ स्पीच में क्या होता है, नाउन होता है, ठीक है। एंजॉय टेस्ट, किसी टेस्ट को क्या करना, एंजॉय करना। नेक्स्ट वर्ड है gustatory, affecting the sense of taste. इसका मतलब अगर हिंदी में बोलूँ तो स्वाद संबंधी। क्या होता है भैया, स्वाद संबंधी, स्वाद से रिलेटेड जो भी चीज़ें रहती है उसे हम कहते हैं गस्टेटरी। ये वर्ड भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, पाइक्वेंट। पाइक्वेंट मतलब होता है प्लीजेंटली शार्प टेस्ट, मतलब कोई चीज़ जिसकी बहुत ही ज़्यादा तीखी स्मेल आ रही हो, है ना। तीखी स्मेल जब आती है ना किसी भी चीज़ की, तो उसके लिए ये वाला वर्ड हम स्पेशली यूज़ करते हैं। आइए एग्जाम्पल्स देख लेते हैं क्या क्या है भैया। फर्स्ट एग्जाम्पल है the aroma of the savoury soup filled the kitchen. The meal was so palatable that everyone asked for the recipe. जब भी कोई अच्छी चीज़ हम खाते हैं तो रेसिपी पूछते कि नहीं, तो वही चीज़ है।
ओके, नेक्स्ट थीम आप लोगों की क्या है भैया? सीज, टेक पोजीशन। हिंदी में बोले तो किसी को जब्त कर लेना, हड़पना। जैसे भाई साहब देखो, इन्होंने कुछ गलत काम किया होगा ज़रूर, पुलिसमैन ने इनको क्या कर लिया, पकड़ लिया, इनका पोजीशन कर लिया। तो अब सीज और टेक पोजीशन, जब्त करना, हड़पना, किसी चीज़ को गिरफ्तार कर लेना, अधिग्रहण कर लेना, कौन कौन से वर्ड्स होते हैं इंग्लिश में वो हम देख रहे हैं। और अगर आप लोग के मन में कोई वर्ड आ रहा हो उससे पहले तो मुझे कमेंट में लिख के बताओ, मैं भी तो देखूँ भैया कितने स्मार्ट स्टूडेंट्स मेरी क्लास देख रहे हैं और कितने लोगों को ज़्यादा वो क्या पता है मेरे बताने से पहले, है ना। वीडियो को पॉज करके पहले कमेंट में बताओ, उसके बाद फिर वापस से रिज्यूम करके देखना, ठीक है। चलो फर्स्ट वर्ड देखो क्या है, कॉन्फिस्केट। कॉन्फिस्केट का मतलब होता है किसी को जब्त करना। आप लोगों ने देखा होगा जब भी बॉर्डर से कोई इलीगल गुड्स आते हैं तो जो कस्टम ऑफिशियल्स वाले रहते हैं वो क्या कर लेते हैं, उसे जब्त कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं भाई, जब्त कर लेते हैं। That means what, confiscate. The custom officials had to confiscate the illegal goods. Annex का मतलब क्या होता है? एनेक्स का मतलब होता है जोड़ना। आप लोगों ने पढ़ा होगा पॉलिसी ऑफ एनेक्सेशन लॉर्ड डलहौजी ने की थी, मतलब दूसरे की टेरिटरी को अपने राज्य के अंदर मिला लेना। एनेक्शन मतलब वही होता है अपने अंदर क्या कर लेना, जोड़ लेना। क्या कर लेना, जोड़ लेना, उसे हम कहते हैं एनेक्शन। अरेस्ट तो सिंपल वर्ड है, आप सभी को पता है, ऐसे हम कहते हैं गिरफ्तार करना। नेक्स्ट वर्ड है एक्सप्रोप्रिएट, इसका मतलब होता है अधिग्रहण करना। क्या करना भैया, अधिग्रहण करना। जैसे आपने अगर पब्लिक लैंड पर अपना घर बना रखा है तो गवर्नमेंट एक दिन आपकी लैंड को क्या करेगी, एक्सप्रोप्रिएट करेगी, है ना। नेक्स्ट वर्ड है उसुर्प, सीज अनदर प्रॉपर्टी। ये बहुत सारे लोग करते हैं, दूसरों की प्रॉपर्टी को हड़प लेते हैं, वहाँ पे अपना बसेरा बसा लेते हैं और फिर जब उनको उठने का कहा जाए तो मना कर देते हैं। दैट मीन्स वो क्या कर रहे हैं, यूसर्प कर रहे हैं, seize another power. Next word है कमांडीर। कमांडीर का मतलब भी क्या होता है, किसी चीज़ को जब्त करना। क्या करना भैया, जब्त करना। तो दैट्स इट, ये सारे वर्ड्स थे। एग्जाम्पल देख लो भैया। The security officer had to confiscate the prohibited items at the airport. It is not ethical to usurp someone else's ideas without giving credit. ठीक है, ओके। नेक्स्ट वर्ड है एंगर। भैया किस किस को एंगर आता है, किस किस को क्रोध आता है, उससे रिलेटेड वर्ड्स हम देख रहे हैं ना। गुस्से से रिलेटेड कौन कौन से वर्ड है। भाई साहब दोनों कान में से धुआं निकल रहा है, बहुत ज़्यादा अति क्रोधित हो गए हैं, पता नहीं क्या हो गया इनके जीवन में। तो देखो भैया एंगर, क्रोध से रिलेटेड कौन कौन से वर्ड्स होते हैं। अगेन आपको फिर से बोलती हूँ, आप लोग एक बार कमेंट में लिख के बताइएगा कुछ नए वर्ड्स, ठीक है, जो आपको आते हो। फर्स्ट वर्ड देखो क्या है, रेज। हिंदी में इसका मतलब वही होता है क्या, क्रोध या फिर आक्रोश। जब आप बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाते हो, अगर आपको किसी ने धोखा दे दिया तो आप क्या हो जाओगे, रेज हो जाओगे। रेज के आगे हमने लगा दिया एनरेज, तो इसका मतलब भी वही होता है, बहुत गुस्सा दिलाना।
इरेट, इरेट का मतलब होता है वही आ, किसी को अपनी बुरी बात कह के सुना देना। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई प्रोडक्ट लिया था वो अच्छा नहीं आया, तो आप सामने वाले पर्सन को जाके चिल्ला के आ जाते हो ना कि क्या भैया कैसा सामान दे दिया आपने, हमने आपको पूरे बरोबर पैसे दिए थे फिर भी सामान ख़राब निकला। तब जो आप करते हो ना उसे हम कहते हैं इरेट, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है रिसेंटमेंट, वेरी इंपॉर्टेंट। इसका मतलब होता है असंतोष। क्या होता है भैया इसका मतलब? असंतोष। जब आपके साथ कोई ऐसी चीज़ हो जाए जो आपको पसंद नहीं हो तो आप क्या हो जाते हो? रिसेंट हो जाते हो। रिसेंट मतलब असंतोष। पार्ट ऑफ स्पीच में ये क्या है? नाउन है। याद रखना जिस भी वर्ड के आखिरी में E N T M E N T होता है वो सब पार्ट ऑफ स्पीच में होता है नाउन, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है फ्यूरी। फ्यूरी का मतलब अगेन वही होता है क्रोध, very very important word. Okay, next word है फ्रेंजी। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है उत्साह। उत्साह ये एक पॉजिटिव वर्ड है। जैसे अगर मैं बात करूँ अभी जब मैचेस हो रहे थे वर्ल्ड कप वाले इंडिया के, तो स्टार्टिंग में इंडिया बहुत ज़्यादा जी, जीत रही थी, है ना, तो उस टाइम फैंस कैसे थे? फ्रेंजी स्टेट में थे, है ना, बट बाद में तो फिर कहानी पूरी तरीके से पलट गई, पता ही होगा सभी को। नेक्स्ट वर्ड है फ्रेंटिक। फ्रेंटिक का मतलब होता है उत्साहित या फिर बेताब। अगेन जब ये एक नेगेटिव वर्ड है, जब आप किसी चीज़ की वजह से इतने ज़्यादा नाराज़ हो जाओ कि आपको समझ में ही नहीं है कि अब मैं क्या करूँ, उसे हम कहते हैं फ्रेंटिक। हम कहते हैं ना कभी कभी अपने दोस्त को बावला हो गया क्या तू, बावला या बावली हो गई क्या, तो बावला या बावली के लिए एग्जैक्ट वर्ड होता है क्या? फ्रेंटिक। नेक्स्ट वर्ड है अमोक। अमोक का मतलब और अमुक दोनों वर्ड का मतलब ऑलमोस्ट सेम होता है। इसका मतलब होता है पागल। बोलते हैं कि पागल हो गया है, सरफिरा हो गया है, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या कर रहा है तू, है ना, तो उसके लिए वर्ड होता है। इनफ्यूरिएट। इनफ्यूरिएट मतलब वही क्रोधित हो जाना, एकदम गुस्से में हो जाना। Wrath, very very important word, wrath. Bristling, bristling का मतलब होता है कठिनाई, कठिनाई, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड क्या है? फ्रेनेटिक। फ्रेनेटिक अगेन वही पागल हो जाना गुस्से की वजह से। सीथ, बॉयल बाय एंगर, वही गुस्से में एकदम कुछ लोग उबल जाते हैं, हम कहते हैं ना गुस्से से उबल रहे हो तुम भैया, इतना क्रोध क्यों कर रहे हो, वही चीज़ है। सीथ मतलब क्या? बॉयल बाय एंगर, क्रोधित होना, गुस्से से पागल हो जाना, उसे हम कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है indignation, anger due to injustice. अगर मान लो आपके साथ अन्याय हुआ है, आपने कोई जुर्म नहीं किया था लेकिन फिर भी आपके साथ इनजस्टिस हो जाए, तो तब जो आप गुस्सा हो गए ना, नाराज़गी अगर इसको हम कहते देखा जाए तो, मतलब आपके साथ जो न्याय होना था वो नहीं हुआ, गलत हो गया आपके साथ, तो उस टाइम जो आपको गुस्सा आता है ना उसे हम कहते हैं इंडिग्नेशन। पार्ट ऑफ स्पीच में नाउन है क्योंकि आखिरी में टी आई ओ एन है। नेक्स्ट वर्ड है berserk, very angry often in a violent और अनकंट्रोल्ड वे, मतलब इस तरीके से पागल हो जाना, वॉयलेंट हो जाना कि आपको कोई भी कंट्रोल ना कर पाए, अति क्रोधित हो जाना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है पाइक, टू प्रोवोक एंगर, किसी को क्या करना भैया, उत्तेजित करना, किसी को उकसाना।
नेक्स्ट वर्ड है इरेटिक। इरेटिक, इसे हम एग्जैक्ट अगर हिंदी में बोलूँ तो इसे हम कहते हैं अनियमित, मतलब कोई चीज़ जो अनियमित हो और उसकी वजह से आपको क्या आने लगे, गुस्सा आने लगे। विचलित भी इसे हम कहते हैं, है ना। आपने देखा होगा कोई कोई इंसान का कैरेक्टर बहुत इरेटिक होता है, स्ट्रेंज होता है, विचलित, बोलते कुछ है करते कुछ और है, है ना, तो उसे हम कहते हैं इरेटिक। नेक्स्ट वर्ड है scowl, umbrage, glower. To cast angry looks, मतलब गुस्से से देखना, बुरी नज़र से देखना। अगर आपको कोई उल्टे पुल्टे कमेंट कर दे तो आप उसको जिस नज़र से देखोगे वो कौन सी नज़र होगी? फ्यूम, अगेन वही बहुत गुस्सा होना, क्रोधित होना। Livid, reddish colour signified your anger, आपके गुस्से को दिखाते हैं, हम कहते हैं ना तुम्हारा चेहरा गुस्से में एकदम लाल हो गया है, तो वही L I V I D, गुस्से में लाल हो जाना। टेम्पर, टेम्पर अगेन दोनों का मतलब क्या होता है, गुस्सा हो जाना बहुत ज़्यादा। ये सारे वर्ड्स हम लोगों ने देखे किससे भैया, क्रोध से। क्या क्रोध नहीं करना चाहिए जीवन में, जहाँ ज़रूरी हो वहाँ करना चाहिए, बाकी हो सके तो जितना हो सके क्रोध हमें जीवन में नहीं करना चाहिए भैया। एग्जाम्पल देख लो। Over time her resentment towards unfair treatment grew stronger. The gods unleashed their wrath upon the disobedient mortals. All right, तो नेक्स्ट थी मैं आप लोगों की कौन सी भैया, यील्डिंग पीपल। यील्डिंग पीपल मतलब क्या होता है, विनम्र। वो इंसान जो बहुत भोला भाला हो, अगर हम उसको बोले बेटा खा ले तो खा लेगा, हम बोले बेटा सो जा तो सो जाएगा, है ना, जो अपनी बात को बहुत ईजीली मान जाए। पहले तो छोटे बच्चे होते थे, उनको जैसा बोलो वैसा करते थे, लेकिन अब तो सबके सब नालायक हो रखे हैं, है ना। तो यील्डिंग पीपल, विनम्र लोगों के लिए कौन कौन से वर्ड्स होते हैं देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स सारे आपको बता रही हूँ मैं, है ना। सारे वर्ड एग्जाम में कम से कम दो से तीन तीन बार पूछे गए हैं, तो ध्यान से इनको याद रख लेना, नोट डाउन कर लेना। सबमिसिव, सबमिसिव का मतलब भी वही होता है क्या, विनम्र, है ना, जिसे बहुत ईजीली विनम्र, शांत कर दिया, शांत हो इंसान, वो इंसान जिसके जीवन में भले कितनी भी उथल पुथल हो जाए लेकिन हमेशा उसका कंपोस्ट शांत हो। नेक्स्ट वर्ड है डोकाइल। डोकाइल का मतलब होता है आज्ञाकारी। आज्ञाकारी बच्चे होते हैं ना, जो हमेशा सबकी बड़ों की बात मानते हैं, उसे हम कहते हैं डोकाइल। मीक, मीक का मतलब होता है शांत। कैसा इंसान, शांत इंसान, भले ही जीवन में कितने भी उतार चढ़ाव आ जाए लेकिन वो कैसा रहता है, मीक रहता है। पैसिव, पैसिव मतलब निष्क्रिय। एक तो होता है एक्टिव और एक होता है पैसिव। वो चीज़ जो पैसिव हो, दैट मीन्स कैसे स्टेट में हो, निष्क्रिय स्टेट में हो, शांत स्टेट में हो। टेम, टेम मतलब क्या होता है, किसी को नरम करना, सापना, है ना। इसका मतलब होता है जिससे पहले के ज़माने में ना हम लोग कैट्स को नहीं पालते थे, लेकिन धीरे धीरे लोगों ने कैट्स को पालना भी शुरू कर दिया। तो what they are doing, they are taming this kind of animals, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है अनकम्प्लेनिंग। सिंपल सा वर्ड है, शिकायत न करने वाला, वो आदमी जिसे कितना भी कुछ कर लो लेकिन वो शिकायत ना करे, हमेशा संतुष्ट रहे, उसे हम कहते हैं। हम्बल मतलब अगेन वही विनम्र। सुपाइन भी इंपॉर्टेंट वर्ड है, है ना, जो किसी भी चीज़ का विरुद्ध ना करे, हमेशा हर चीज़ को ओके ओके करता जाए उसे हम कहते हैं। ट्रैक्टेबल दैट मीन्स वही सुसंगत, इसे हिंदी में हम कहते हैं क्या, सुसंगत, है ना। हमेशा इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करें, जो भी बोला गया है उसे माने। मैनेजेबल, जिसे मैनेज करना क्या हो, बहुत ईजी, ठीक है। सारे के सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स है, याद रखना। एग्जाम्पल देख लो, the submissive dog eagerly followed its owner's command. आपने देखा है अगर हम डॉग को पालते हैं तो हमेशा वो अपनी बात को सुनते हैं। The docile cat allowed the children to pet and play with it, ठीक है जी। तो दैट्स इट डियर स्टूडेंट्स। अगर कोई ऐसा स्टूडेंट है जिन्होंने अभी तक इंग्लिश की तैयारी अच्छे से शुरू नहीं की है तो मैं आपको बता दूं भैया, अगर आप कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो इंग्लिश डिटेल में पढ़ना चाहते हो, देखो कोई भी सब्जेक्ट अगर आप पढ़ रहे हो और अगर आपने डिटेल में उसकी पढ़ाई नहीं की है ना, तो भैया कुछ भी नहीं होने वाला है आपका। एक बार तो आपको कहीं ना कहीं से कोई भी टीचर का कोर्स लेना ही पड़ेगा। तो मैंने खुद एसएससी सीजीएल क्वालिफाई करा है, तो मैंने कोशिश की है कि इस बैच में सारी चीज़ें इतनी सिंप्लीफाइड तरीके से पढ़ाऊँ कि सारे स्टूडेंट को समझ में आए। तो इस बैच को आपको कहाँ से एक्सेस मिलेगा? रूट एप्लीकेशन से मिलेगा। रूट एप्लीकेशन आप डाउनलोड करोगे तो आपको वहाँ कोर्स मिल जाएगा हमारा। फीचर्स में आपको बता दें तो हमारे रिकॉर्डेड क्लासेज है, स्टडी मटेरियल है। फॉर एग्जांपल अगर आप कहीं जॉब करते हो, आपके पास टाइम नहीं है, तो फिर आप हमारा स्टडी मटेरियल भी एक्सेस कर सकते हो। मॉक टेस्ट और साथ ही साथ एक साल की वैलिडिटी भी है। तो कॉन्टैक्ट नंबर गिवन है, आपके मन में कोई भी डाउट हो तो पूछ सकते हैं। एसएससी का टारगेट बैच भी है जिसमें आपको मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस, जीके ये सारी चीज़ें मिल जाएगी आपको। अगेन कहाँ पर मिलेगी भाई? रूट एप्लीकेशन पर मिलेगी। रजिस्ट्रेशन ओपन है तो प्लीज़ सभी लोग जो न्यू स्टूडेंट है एसएससी की फील्ड में ज़रूर से हमारा target batch English foundation batch try कर सकते हैं। आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो सेशन कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, सेशन को लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे और चैनल सब्सक्राइब नहीं कराओ तो कर लेना। तो गुड बाय एवरीवन, जय हिंद टू ऑल।